नमसकार दोस्तों मेरा नाम में निमाई प्रजान और मैं आपको स्वागत करता हूँ आपका चनल बाबा बाबाबा जी को दोस्तों आज हम बात करेंगे आईयर्वेधिक में टोप फाइब मेडिसिन जो की आपको वेर्चेन करने में मदद करेगा आप आयर्वेदिक मेडिसिन्स के बारे में जानते ही होंगे इनकी शुरुवात हमारी पुर्वोजना की थी ये लोग बुरी से बुरी विमारी को भी हर बाल सेंड जोड़ी बुटियों के जोड़ी खतम कर दिया करते थे नर्माली पतले लोग कम खाना खाते हैं और मटा होने के लिए जिन प्रोटियन्स और न्यूट्रेंस की जोड़ोत होती है वो कम खाना खाने की बज़े से भरपूर विटामिस नहीं मिल पाती है और इन नीट्रेंस को पाने के लिए दोबाई की जोड़ोत बढ़ती है। ये आयर्वेदिक मेडिसिन बोजन बढ़ाने के साथ आपकी बोड़ी के स्ट्रेंट भी बढ़ाएगा। नमबर एक पर चोबन प्रास। चोबन प्रास आप पतंजलिका ले सकते हैं। डाबर कभी ले सकते हैं। चोबन प्रास सबसेद ज्यादा पॉपुलर टोनिक है मटा होने के लिए। इसमें बहुत से नीट्रेंस हार्थ होती हैं। मुझूद जोड़ी बुटियों से पचाने सकती बढ़ती है और इसको खाना खाने के लिए कोई एज मेटर नहीं करती बच्चा से लेकर बुढ़ो तक इसका कोई भी उपरज कर सकते हैं दूसरी नमबर पर आता है बोसंत कुसुमा कर रस ये दबाई आप डाबर का भी ले सकते हैं पतनजली का भी ले सकते हैं ये आपके एपर डिपेंड करता है बोसंत कुसुमा कर रस भी एक पॉपुलर मेडिसिन है जोकी पावडर और टेबलेट दो अनो फर में मिलती है ये प इसरी नमबर पढ़ाता है औस्वगंदा चुन यह उन फेमोस प्रोड़ाट में से है जो कि घासकर बजन बढ़ाने के लिए जाने जाते हैं औस्वगंदा पाउडर एंट टेब्लेट फॉर्म में आता है औस्वगंदा को वेड़ बढ़ाने के लिए काफी यूज किया जाता है चोथा नमबर पर आता है सता बड़ी यह प्रोड़ाट प्रेग्डेन आमेंस के लिए बहुत ही लाबकारी होता है इसका विप्रजोग बजन बढ़ाने में भी यूज किया जाता है इसमें मौजूल जोड़ीबुट या हार्स में हाइड्रेटर होता है जो कि बोड़ी क बालांस करता है साथ ही यह दाइजेशन प्रोस्सक्रापी तेज करता है पांच भी नमबर पर आता ही वह मोल रह बहुत लाब्दा ही 46 ब्योक्ति कार बाप्ट होता है वह कापी वजन नहीं भडा सकता है यह अयुज आइरवेदिक मेडिसिन खासक और युमिनी सिस्टम को ग्रोध करती है जिसे स्टेमिना इन स्ट्रेंथ दोनों तेजी से बढ़ जाता है तो दोस्तों यह था पांच आइरवेदिक यह सब प्रोड़ेट्ट जो कि आपको वेड़ गुन करने के लिए मदद करेगा लेकिन कमें सेक्शन में मैं हर टाइम कमेंट पड़ता हूं कि मेरा यह दबाई ले रहा हूं मेरा वेड नहीं बढ़ रहे इसका कोज़र से होता है कि जदी आप डाइट ठीक से नहीं लेंगे तो आपका डायट में कार्बोहायड की मात्रा प्रोटिन की मात्रा जोदी कमी होगी तो यह दबाई कुछ भी असन नहीं करेगा आपको वेड बढ़ाने के लिए तो पहले आप डायट को सुधाल ले उसके बाद यह दबाई का उप्रजेक करेंगे तो आपका वेड जरूर बढ़ गाई यह में गरेंटी देता हूं जोदी आप डायट को सुधाल लेंगे तो दोस्त झाल